प्रुदेश में कोरोना पोजिटिव का आकड़ा बढ़ता ही जा रहा है वहीं भीलवडा से राहत की खबर आई है यहाँ पर गुरुवार को सिर्फ एक ही मामला सामने आया है वहीं 25 पोजिटिव निगेटिव हुए हैं आपको बता दे कि भीलवडा में अभी तक 28 पोजिट के लिए हमारे साथ भीलवडा से हमारे सववादाता योगेश शर्मा फोन लाइन पर मुझूद हैं जी योगेश किस प्रकार की विवस्ताएं चल रही है क्या हालात हैं भीलवडा के सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा विलवडा के लिए बहुत अच्छी ख़बर है कि 28 में से 35 नेगेटिव हो चुके हैं और दो की पहले ही मौध हो चुकी है और आज दिन तक तो विलवडा पूरा कोरोना संक्रम मुक्त हो चुका था लेकिन एक दुक्की बात यह है कि दिन में एक कोरोना पोजेटिव विक्ति हो सामने आया है जी इस विक्ति को लगा तर खांसी की शिकायत थी और इनका तींचा दिन पहले ही सेंपल लिया तो आज इसकी पुष्ट हुई जी तो योगेश जी जानना चाहेंगे कि जो आज पोजेटिव आई है रिप हो चुके हैं और पंदरा को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दे गया और दस जो है उनको इस टेफ डाउन वार्ड में बढ़ती किया हुआ है और तीसरी रिपोर्ट जैसे ही आती है उनको डिस्चार्ज किया जाएगा जी अंतिम सवाल आप से मैं जानना चाहूंगा कि जो आपको बताओं यह वाकिया भी जो इसकी पुश्टी हुई है थोड़ी देर पहले ही है इनके पूरे परिवार को हॉस्पिटल ले जाए गया है पूरे जो वार्ड में इनके दोनों तीनों गिली है इनको सीच कर दे गया है पूरे मोहिले की स्क्रेनिंग की जा रही है जी और अभी तक जो कुल मिला के जो मरबार अपडेटेट जो अवेटिंग दाटा है बहुत कम है पचास के आसपस है जो अवेटिंग है आशिश चलिए तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो यह थे हमारे भीलबडा संवादता योगे शर्मा जिनोंने जानक तो है